नमस्कार दोस्तों, सुआगत है आप सभी का हमारे चैनल आरवेदा एक्सपर्ट पर दोस्तों आज मैं बात करने वाली हो मोथा घांस की मोथा एक तरह की घांस है जो किसानों के लिए सरदर्ग बनी रहती है मोथा घांस खेती के लिए अभिशाप माने चाती है क्योंकि यह इतनी तेजी से फैलती है कि खेतों में लगी फसल को बरबात कर देती है अधिकांश लोग मोथा को बेकार ही मानते हैं लेकिन यह पूरी तरह सच नहीं है असलियत यह है कि मोथा आपके लिए वर्दान की तरह है जी हाँ, जिस मोथा घांस को खेतों की फसल नश्ट करने वाली घांस माना जाता है वह एक औशदी भी है इसका लाटेन नेम साइप्रस रोटेंडस है इसे मुस्तक या नागर मोथा भी कहते है यह सूर का प्रिय भोजन होता है सूर इसकी जड़ खोद कर इसकी कंद को खाते है मोथा में प्रोटीन, स्टार्च और कई कार्बोहाइडरिट पाय जाते है यह इस्त्रियों के मासिक धर्म की रामबान औशद है यह पाचन अच्छा रख, उदर रोख ठीक करती है बुखार और गठिया बाय में यह पायदेमंद होती है दोस्तों, मोथा घांस भारत के जली स्थानों अधिकांश्तह, नालों और नदियों के किनारे नमी वाली जगह पर पैदा होती है यह घांस बहु वर्षिय होती है छोटी ज़ाडी एक से दो फुट उची होती है इसका पतला कांड गहरे हरे रंग का भूमिकत कंद के बीच से निकलता है जो उपरी भाग में त्रिकोणा कार होता है इसके पत्ते लंबे, पतले और नुकीले होते हैं इसके फूल जुलाई में और फल दिसंबर में लगते हैं इसकी जड अंडाकार बहार क्रश्नवर्ण की लकडी के समान गोल आकार की सुगंदेत होती है जो तोड़ने पर भीतर श्वेत वर्ण की होती है जड लगभग एक सेंटीमीटर लंबी और देड से दो सेंटीमीटर व्यास की प्रकंद्युक्त तथा धागों के समान रोबों से ढगी होती है मोथा की जड या प्रकंद जिसे राइजोम कहते हैं इसका ही चिकसी प्रयोग किया जाता है मोथा घास, मेग, किस रदस, शामवन या जल से संबंध होने के कारण इसे वारित भी कहते हैं संस्कित में मुस्ता या मुस्तक कहते हैं इंगलिश में नट ग्रास या कोको ग्रास कहते हैं उर्दू में सद कुफी, उड़िया में मुथा, कन्नड में भद्र हुल्लू या कोर नारी, तेलगू में तुंग मुस्ते या भद्र मुस्ते, नेपाली में कसुर कहते हैं दोस्तों, यह थी पूरी मुथा घास की पहचान आईए जानते हैं इसके फायदों के बारे में, जिसे जानकर आप इसका उपयोग कर सकें दोस्तों, इस्त्रियों के मासिक धर्म की अनियमित्ता में, मुथा घास पीस कर, गुड़ मिलाकर, गोली बनाकर, सुभे शाम लेने से फायदा होता है बुखार में लगने वाली बार-बार प्यास या प्यास न लग रही हो से बुखार हो उसमें मोथा, पित्ट पापड़ा और उशीर देने से जर्मे शांती मिलती है अरुची ये अपचन में ये आपके जठरागनी मंद हो गई है आपको भूख नहीं लगती है या खाना नहीं पच रहा है तो मोथा, सोट और हरड का चूण बराबर मात्रा में लेकर गरम पानी के साथ सेवन करें इसे से आपको जरूरी फाइदा होगा आँखों के रोग या आँखों में होने वाली कंजेक्टिव आइटिस में मोथा की जड़ घी में भून कर पानी में घिस लें रात को आँखों में काजल की तरह इसे लगाएं इसे से आपके आँखों के रोग ठीक हो जाएंगे पेट के रोगों की यह अम्रद बुटी है 50 ग्राम मोथा घास को 400 एमिल दूद या 1 लीटर जल में दूद शेश रहने तक उबाल कर ठंडा कर लें इस मिशन को पीने से आव युद पेचिश तथा पेड़ ठीक होता है या फिर मोथा घास की चटनी बना कर शहद मिला कर इसका सेवन करें दोस्तों गठिया में मोथा घास आमला तथा हल्दी को समान मात्रा में मिला कर काड़ा बनाएं इसके सेवन से गठिया रोग में लाब होता है मोथा के कंद को पीस कर लगाने से भी दर्द में लाब होगा कुष्ट रोग में काले तिल में बाकुची चूण और मोथा चूणों को मिलाकर गुण के साथ सेवन करने से आराम होता है दोस्तों यह थे मोथा घास के फायदे आज के बाद आपको जब कभी भी मोथा घास दिखाई दे तो उसका उपयोग ज़रूर करें उसे फेके ना आपको अगर मेरा यह वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक तरें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही बैल आइकन बटन ज़रूर दबाएं जिससे हमारा नेटिफेकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे अपने कमेंट्स कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें आप सबका यह वीडियो पूरा पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद